आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, so let us solve the given problem. क्या दिया है? An object going vertically upward will free from gravitational influence of earth if its velocity is equal to critical velocity of earth. तो गिवन स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स, ये हमें बताना है। तो गाइज गिवन स्टेटमेंट फॉल्स है और क्या रीजन है गिवन स्टेटमेंट के फॉल्स होने का, उसकी हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। तो गाइज यहाँ पे जैसा बोला है कि कोई भी ऑब्जेक्ट अगर अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर फेंकना है तो उसे हमें कितनी वेलोसिटी देनी पड़ेगी, तो उसे जो वेलोसिटी दी जाती है उसी वेलोसिटी को बोलते हैं escape velocity. Suppose this is the radius of earth and M E is the mass of earth. तो अर्थ के सरफेस से अगर हम किसी स्मॉल एम मास को बाहर फेंकते हैं और इतना दूर फेंक दें कि अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड को छोड़ के चली जाए, तो वहाँ पे जो वेलोसिटी होगी this velocity known as escape velocity. और एस्केप वेलोसिटी की गाइज हमारे पास वैल्यू क्या होती है, two times g mass of earth divide over radius of earth, right. और अगर हम अर्थ के सरफेस पे इस वैल्यू को कैलकुलेट करते हैं तो that will come out 11.2 kilometre per hour. तो गाइज यहाँ पे अगर हम 11.2 किलोमीटर पर आवर की वेलोसिटी दे दें किसी भी ऑब्जेक्ट को तो वो अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर चली जाती है। उस वेलोसिटी को हम बोलते हैं एस्केप वेलोसिटी, ना कि critical velocity. Critical velocity वह वेलोसिटी होती है जो किसी सैटेलाइट को किसी पार्टिकुलर ऑर्बिट में लॉन्च करने के लिए ज़रूरत होती है। इसलिए हमारा करेक्ट आंसर क्या होता, एस्केप वेलोसिटी होता, तो स्टेटमेंट करेक्ट होता। यहाँ पे critical velocity दिया है इसलिए गिवन स्टेटमेंट फॉल्स है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।